श्री चामुंडेश्वरी मंदिर एक प्रसिद्ध मंदिर है जो भारत के कर्नाटक के मैसूरू में चामुंडी पहाड़ियों के ऊपर स्थित है। यह देवी चामुंडेश्वरी को समर्पित है। यह मंदिर मैसूर के प्रमुख आकर्षणों में से एक है और इसका बहुत धार्मिक महत्व है। मंदिर का एक लंबा इतिहास है जो बारहवीं शताब्दी का है। इसका निर्माण होयसला शासकों द्वारा किया गया था और बाद में मैसूर के शासक परिवार ओडेयार राजवंश द्वारा इसका जीर्णोद्धार किया गया था। मंदिर मैसूर शहर के केंद्र से लगभग तेरह किलोमीटर दूर स्थित है। यह चामुंडी पहाड़ियों पर स्थित है जो समुद्र तल से लगभग एक हज़ार फीट ऊपर है, जहाँ से शहर का मनोरम दृश्य दिखाई देता है। मंदिर जटिल नक्काशी और मूर्तियों के साथ वास्तुकला की द्रविड़ शैली को प्रदर्शित करता है। मुख्य प्रवेश द्वार, जिसे राजगोपुरम के नाम से जाना जाता है, एक विशाल संरचना है जो अलंकृत कलाकृति से सुसज्जित है। मंदिर की प्रमुख देवी देवी चामुंडेश्वरी है, जिन्हें महिषासुर मर्दिनी के नाम से भी जाना जाता है। उन्हें राक्षस महिषासुर का वध करते हुए देवी के उग्र रूप के रूप को दर्शाया गया है। जब आप मंदिर परिसर में प्रवेश करते हैं तो आपको नंदी की एक विशाल मूर्ति दिखाई देगी, जो एक ही ग्रेनाइट पत्थर से बनाई गई है। यह प्रतिमा लगभग 16 फीट ऊंची है और माना जाता है कि यह भारत की तीसरी सबसे बड़ी नंदी प्रतिमा है। मंदिर वार्षिक चामुंडेश्वरी मंदिर महोत्सव के दौरान बड़ी संख्या में भक्तों को आकर्षित करता है, जो आमतौर पर सितंबर या अक्टूबर के महीने में होता है। देवी को समर्पित नौ रातों का त्यौहार नवरात्रि भी बड़े उत्साह के साथ मनाया जाता है। मंदिर तक पहाड़ी के आधार से एक हज़ार सीढ़ियाँ चढ़कर या मोटर योग्य सड़क की गाड़ी चलाकर पहुँचा जा सकता है। कई भक्त सीढ़ियाँ चढ़ना पसंद करते हैं क्योंकि इसे तपस्या और भक्ति का एक रूप माना जाता है। मंदिर के अलावा चामुंडी हिल्स में महिषासुर प्रतिमा, ललिता महल पैलेस और नंदी मंदिर जैसे अन्य आकर्षण भी है। ये स्थान सुंदर दृश्य प्रस्तुत करते हैं और अक्सर पर्यटकों को और भक्तों द्वारा देखे जाते हैं। श्री चामुंडेश्वरी मंदिर तक मैसूरू से सड़क मार्ग द्वारा आसानी से पहुंचा जा सकता है। मंदिर तक परिवहन के लिए बसें और टैक्सियाँ उपलब्ध है। मैसूर नियमित ट्रेन और उड़ान सेवाओं के साथ रेल और हवाई मार्ग से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है। श्री चामुंडेश्वरी मंदिर का दौरा न केवल एक धार्मिक अनुभव प्रदान करता है, बल्कि वास्तुकला की भव्यता की प्रशंसा करने और आसपास की प्राकृतिक सुंदरता का आनंद लेने का अवसर भी प्रदान करता है। यह मैसूरू में एक महत्वपूर्ण स्थल है और हर जगह से आने वाले भक्तों के लिए पसंदीदा पूजा स्थल है। ऐसे ही मंदिरों से जुड़ी जानकारी और उनके इतिहास के बारे में जानने के लिए हमारे video देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें और video को share करें।